इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत प्रभावी होने के लिए इस दवा का नियमित रूप से उप्योग किया जाना चाहिए. इसलिए इसे लेते रहें. भले ही आपको कोई लक्षन न हो. इसका मतलब है कि यह अपना काम कर रहा है. यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपका COPD खराब हो सकता है. सांस की अचानक कमी को दूर करने के लिए इस दवा का उप्योग नहीं किया जाना चाहिए. इस यानि की गले और नाक के मार्क की सूजन, सीने में दर्द, बुखार, गले में खराश, खांसी, सिर्दर्द, चक्कराना, नाक की सूजन और साइनस की सूजन है. यदि आप वहां पहुंचें, तो इसे लेना बंद न करें, बल्कि अपने डॉक्टर से बात करें. आप अपन से बात करें यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.